हम लोग करेंगे प्रैक्टिस गणित परीक्षण खंड सेकंड मिलेगा आपको पेपर में, जिसमें 20 प्रश्न होंगे इकतालीस से लेकर 60 तक के। और का सिलेक्शन है वो इसी सेक्शन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर बच्चों आपने ये सेक्शन अच्छे से कर लिया तो हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या इकतालीस से। प्रश्न संख्या इकतालीस दी हुई है, ग्यारह से बीस तक कितनी रूढ़ संख्याएं हैं। तो बहुत सारे बच्चे तो इसी में कंफ्यूज होते हैं कि रूढ़ संख्याएं क्या होती हैं। तो पहले बच्चों ये समझ लो रूढ़ संख्या क्या होती है। रूढ़ संख्या को हम दूसरे नाम से भी जानते हैं जिनको अभाज्य संख्या कहते हैं, और एक नाम इनका इंग्लिश में जिसको प्राइम नंबर कहते हैं। ये संख्या वो संख्या होती है जो केवल अपने आप से या फिर एक से विभाजित होती हैं। ऐसी संख्याओं को हम रूढ़ संख्या कहते हैं। चलिए देखते हैं ग्यारह से बीस तक कितनी संख्याएं होती हैं। तो ग्यारह अपने आप में एक रूढ़ संख्या है क्योंकि ग्यारह केवल ग्यारह से ही कट सकता है या फिर एक से। उसके बाद ग्यारह के बाद आपका तेरह आता है, तेरह भी अपने आप से में रूढ़ संख्या है क्योंकि वो तेरह से ही कटेगा। उसके बाद आपका सत्रह और फिर उन्नीस। तो ग्यारह से बीस तक में जो है सिर्फ चार ही रूढ़ संख्या आती है, ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस। ये वो संख्या है जो केवल अपने आप से या फिर एक से कटती है। तो ऑप्शन नंबर आपका सेकंड चार राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, वह कौन सी संख्या है जिसे सत्ताईस से भाग देने पर भागफल पच्चीस एवं शेषफल तेरह आता है। ठीक है बच्चों, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखो जब हम किसी संख्या को भाग देते हैं, जैसे मान लीजिए कोई संख्या को हम भाग देते हैं, तो जिससे हम भाग देते हैं उसको बच्चों हम भाजक बोलते हैं, और जिसको भाग दे रहे होते हैं इसको भाज्य, और जो इधर आता है इसको हम भागफल कहते हैं, और जो नीचे बचता है वो हमारा शेषफल होता है। इनके बीच एक संबंध होता है कि ये जो भाज्य है जिसको हम भाग दे रहे होते हैं, भाज्य बराबर होता है हमारा भाजक गुणा में भागफल और प्लस शेषफल। ये ध्यान रखिएगा आप लोग। तो यहाँ पे देखो हमें क्या क्या दिया गया है, वह कौन सी संख्या है सत्ताईस से भाग देने पर, यानी कि उस संख्या को सत्ताईस से भाग देते हैं और भागफल हमारा पच्चीस आ जाता है और शेषफल तेरह आता है। मीन्स हमें भाज्य बताना है वह कौन सी संख्या जिसे भाग देने पर। तो भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल, भाजक है हमारा सत्ताईस और भागफल है पच्चीस और प्लस में क्या है बच्चों शेषफल जो कि तेरह दिया गया है। इसकी हम गुणा करेंगे सत्ताईस और पच्चीस की, तो गुणा करने पर हमें ये मिलेगा छः सौ पिछहत्तर और प्लस में तेरह, छः सौ पिछहत्तर में तेरह जोड़ेंगे तो छः सौ अठासी, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा छः सौ अठासी। वो संख्या हमारी क्या है बच्चों छः सौ अठासी है। ऑप्शन नंबर आपका थ्री राइट आंसर। ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वह कौन सी संख्या है जिसे आठ बारह और पंद्रह से विभाजित करें और हर एक बार तीन शेषफल बचे, वो इनमें से कौन सी संख्या है। तो बच्चों अगर हमें ऐसी संख्या पूछी गई है जिसको हम इन दी गई संख्या से भाग करें और हर बार में ये शेषफल बचे, तो इस संख्या को हल करने के लिए हमें इनका एलसीएम निकालना पड़ेगा आठ बारह और पंद्रह का, और उसके बाद जो भी हमें शेषफल बचता है, हर बार शेषफल रहता है, उसको हम इसमें एलसीएम में प्लस कर देंगे। चलिए करते हैं इसको।
तो पहले हम इनका एलसीएम निकाल लेते हैं, आठ, बारह और पंद्रह का एलसीएम निकालने के लिए दो चौक आठ, दो चिक बारह, पंद्रह ऐसे ही नोट कर लेंगे। दो दूनी चार, दो तिया छः, फिर पंद्रह ऐसे ही रहेगा, फिर दो ही कम दो, तीन, पंद्रह ऐसे ही, फिर हम तीन से करेंगे, एक को नोट, तीन ही कम तीन, तीन पंजे पंद्रह, फिर पाँच से। अब इनका एलसीएम आ जाएगा हमारे पास दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच, दो दूनी चार तिया बारह पंजे साठ तिया एक सौ अस्सी। तो इनका एलसीएम बच्चों एक सौ अस्सी आ गया। हमसे पूछी थी वो संख्या क्या है, तो बच्चों इनका एलसीएम तो एक सौ अस्सी आ गया और जो शेषफल था उसमें जोड़ना था, तो हमारी संख्या बच्चों एक सौ तिरासी आ जाएगी। Option number four right answer. कभी भी ऐसा और ये पूछता कि उसमें तीन जोड़ने पर कंप्लीट हो जाए तो वहाँ पे भी हम लोग जो है तीन प्लस करते और तीन माइनस। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान से समझ लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चार से पूरी पूरी विभाजित हो सकती है? जैसे कि आपकी पहली संख्या दी गई है तीन सौ छः, तीन सौ आठ, चार सौ दस और चार चार छः। तो बच्चों चार से विभाज्यता का नियम ये है, जिस किसी भी संख्या के बाद के दो अक्षर चार से विभाजित हो जाते हैं, बाद की दो अक्षर दो संख्याएं चार से विभाजित हो जाएंगी, वो संख्या पूरी पूरी चार से विभाजित हो सकती है। तो चार के पाड़े में छः तो नहीं आता, तो ये चार से विभाजित नहीं होगी। देखो यहाँ पे जीरो आठ है, ये जो आठ है वो चार से पूरा पूरा विभाजित हो जाता है, और जब ये पूरा पूरा विभाजित होता है इसका मतलब तीन सौ आठ ही वो संख्या है जो आपकी चार से पूरी पूरी विभाजित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर है। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला है प्रथम दो अभाज्य संख्याओं का योग क्या होगा। तो बच्चों प्रथम दो अभाज्य संख्या मैंने पहले प्रश्न बताया था, अभाज्य संख्या वो होती है जो किसी से नहीं कटती हैं। तो अभाज्य संख्या जो हमारी बच्चों दो से शुरू होती है, तो पहली अभाज्य संख्या दो हो जाएगी, दूसरी अभाज्य संख्या तीन हो जाएगी, और दोनों प्रथम दो अभाज्य संख्याओं का योग बताना है। तो दो प्लस तीन बराबर कितना, पाँच। तो प्रथम दो अभाज्य संख्याओं का योग जो है वो बच्चों पाँच होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न में दिया गया है कि चौदह हजार पंद्रह सौ, चौदह हजार प्लस पंद्रह सौ, पंद्रह सौ इसके नीचे लिखिए, और प्लस में चार दहाई, चार दहाई का मतलब होता है चार गुणा दस यानी कि चालीस। इनको हम जोड़ लेंगे सबको, जीरो चार पाँच चार एक पाँच और पाँच, पंद्रह हज़ार पाँच सौ चालीस हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है राइट आंसर है। अगला प्रश्न देख लीजिए, ये वाला भी आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है सरलीकरण से, और इसे भी बार बार पेपर में पूछा जाता है। तीन बटे चार का, तीन बटे चार का दो सही एक बटा दो भाग एक सही एक बटे आठ का तीन सही एक बटा तीन कितना होगा, हमें ये बताना। तो बच्चों जब बीच में का आता है ना, का का मतलब तो गुणा ही होता है, लेकिन इस का को हम सबसे पहले हल करते हैं। जो का होता है वो गुणा हमने सबसे पहले हल करनी है, भाग से भी पहले हल होती है। तो इसको सोल्व करेंगे, तीन बटा चार गुणा दो दूनी चार और एक पाँच, ये हमारा पाँच बटे दो हो जाएगा। भाग आठ एकम आठ और एक नौ, नौ बटा आठ गुणा में तीन तिया नौ और एक दस, दस बटा तीन। अब पहले हम इस का वाली गुणा को हल करेंगे, पाँच तिया पंद्रह बटे आठ भाग, यहाँ से हम अगर कुछ कटरा काट दीजिए, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, दो चौक आठ, दो पंजे दस, पाँच तिया पंद्रह बटे में चार। इसको हम हल करेंगे बच्चों, पंद्रह बटे आठ। और जब हम हल करते हैं, अगर यहाँ पे भाग होता है तो भाग को हम गुणा में बदल के इसके पीछे वाले जिससे भाग दे इसको उल्टा कर देते हैं, रेसिप्रोकल। चार बटे पंद्रह, पंद्रह से पंद्रह कट गया, चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो हमारा उत्तर बच्चों एक बटा दो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, कभी भी ध्यान रखना, अगर आपका का है तो सबसे पहले का को हल करी जाएगी, का की गुणा होगी, बस यही इसमें ट्रिक थी। कुछ बच्चे क्या करते हैं ना, वो कहते हैं कि बोर्ड मास में पहले भाग होगा, फिर गुणा, फिर जोड़, फिर घटा, लेकिन नहीं बच्चों, उससे पहले का भी आता है। तो हम यहाँ पे पहले भाग नहीं करेंगे, पहले हम का की गुणा करेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि अट्ठारह बटा पच्चीस, इक्कीस बटा चालीस और पैंतीस बटा पिछहत्तर का लासा क्या होगा। इनका हमें बच्चों लासा ज्ञात करना। यहाँ पे हमें दी गई है संख्या अट्ठारह बटा पच्चीस, इक्कीस बटा चालीस और पैंतीस बटा पिछहत्तर। तो बच्चों जब हमें इसका लासा ज्ञात करना हो तो इसका जो लासा होता है, ये बात ध्यान रखिएगा, जब हमें लासा ज्ञात करना हो तो उसके लिए हमें अंश का लासा है, जो अंश ऊपर वाली संख्या है उसका तो लासा निकालना होता है, और बटे में जो इनके हर हैं, हर का मासा निकालना होता है, बस ये ध्यान रखिएगा। चलिए अंश का लासा निकाल लेते हैं। अंश हमें पास दिया है अट्ठारह, इक्कीस और पैंतीस, दो निम अट्ठारह, इक्कीस ऐसे ही आएगा, पैंतीस को नोट कर लेंगे। उसके बाद बच्चों तीन तिया नौ, तीन सते इक्कीस, पैंतीस ऐसे ही रहेगा, और फिर यहाँ से तीन एकम तीन, सात ऐसे ही और पैंतीस, फिर आप सात से कर लीजिए, सात एकम सात, सात पंजे पैंतीस, और फिर यहाँ पे हम बच्चों पाँच से कर लेंगे, पाँच एकम पाँच, हमारा एलसीएम यहाँ पे आ जाएगा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा सात गुणा पाँच। इसको हम हल करेंगे तो दो तिया छः तिया अट्ठारह और पाँच सते पैंतीस, अट्ठारह और पैंतीस की हम गुणा करेंगे बच्चों, अट्ठारह पैंतीस की गुणा करने पर हमें मिल जाएगा छः सौ तीस। तो ये हमारा इसका जो एलसीएम है वो हमारा छः सौ तीस हो जाएगा। अब जो हर है पच्चीस चालीस और पिछहत्तर, पच्चीस चालीस पिछहत्तर, इनका मासा निकालेंगे। तो मासा निकालने के लिए बच्चों आप ना भाग विधि का प्रयोग करिएगा। क्या करेंगे, चालीस और पच्चीस का निकाल लेते हैं पहले, पच्चीस ही कम पच्चीस, चालीस में से पच्चीस गए पंद्रह, उसके बाद पंद्रह से पच्चीस को भाग करिए, पंद्रह ही कम पंद्रह, कितना बचा दस, फिर जो आप दस है दस से इस पंद्रह को भाग करिए, दस ही कम दस, पंद्रह में से दस गया पाँच, पाँच से दस को भाग करेंगे तो पूरा पूरा भाग हो जाएगा पाँच दूनी दस। तो यानी कि पच्चीस और चालीस का जो मासा है वो हमारा पाँच आ जाएगा। अब इन दोनों का जो मासा आया इससे हम बची हुई संख्या को भाग करेंगे पिछहत्तर को, पाँच ही कम पाँच, सात में से पाँच गए दो, उतार लिया पाँच हमने, पंचो पंचो पच्चीस, तो ये पूरा पूरा भाग हो गया, मतलब पच्चीस चालीस और पचहत्तर का जो मासा है वो फाइनली पाँच आ जाएगा। अब हम इसको हल करेंगे, देखो अंश का लय से कहा था तो लासा कितना हो गया बच्चों छः सौ तीस हो गया, और हर का मैंने मासा कहा था, मासा कितना हो गया बच्चों आपका पाँच हो गया।
यहाँ से अगर ये कट रहा है तो काट देंगे, पाँच एकम पाँच बचा एक, पाँच दूनी दस बचे तीन और पाँच संग तीस, तो कितना हो गया बच्चों एक सौ छब्बीस। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर हो गया। कभी भी ऐसा प्रश्न आएगा तो ध्यान रखिएगा, अंश का लासा बटे हर का मासा। अगर इसकी जगह इसने लासा की जगह मासा पूछा होता तब अंश का मासा निकालते और हर का लासा निकालते, फिर उनको भाग कर देते। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या फोर्टी नाइन क्या कह रहा है प्रश्न में, किसी धन का एक बटा सात भाग जोड़ने पर योग बत्तीस हो जाता है तो वह धन क्या है, हमें ये बताना है। तो आप इसमें मान लेना कि माना आपका जो धन है वो धन आपका रुपये एक्स है। अब ये कह रहा है किसी धन का एक बटा सात, तो धन हमारा एक्स हो गया और उसका एक बटा सात मीन्स एक्स बटे सात हो गया, और इन दोनों को जब हमने जोड़ा तो जोड़ने पर ये बत्तीस हो गया। ठीक है बच्चों, इसको हल करेंगे हम यहाँ से एलसीएम ले लेंगे, सात आ जाएगा, सात ही कम सात एक्स प्लस में एक्स बराबर कितना बत्तीस, सात और एक आठ एक्स बरा बटे सात बराबर बत्तीस। यहाँ से बच्चों हम क्या करेंगे, देखो जो यहाँ बटे में होता है वो तिरछी गुणा में ऊपर चला जाता है और जो इधर ऊपर होता है एक्स के साथ में वो नीचे आ जाता है। तब एक्स बराबर बत्तीस गुणा सात बटे में आठ, आठ चौक बत्तीस, चार सत्ते अट्ठाईस, तो वह धन हमारा कितना हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा, जिसका एक बटा सात जोड़ने पर वह धन बत्तीस हो जाता है। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या पचास है आपका, दो बटा तीन और पाँच बटा सात को योग निम्नलिखित में से कैसे प्राप्त होता है। तो दो बटा तीन प्लस पाँच बटे सात करेंगे तो बच्चों इस तरह का योग जो है, देखो योग नहीं बताना, तरीका बताना है कि कैसे हल होगा। तो कैसे हल करते हैं हम, तिरछी गुणा करके हल करते हैं, सात की गुणा दो से करेंगे तो दो गुणा सात लिखेंगे, फिर प्लस का निशान, फिर तीन की गुणा पाँच से करेंगे तो तीन गुणा पाँच लिखेंगे, और बटे में हम क्या करते हैं इनके आपस में गुणा तीन गुणा सात। चलिए मिला लीजिए कहाँ पे दिया गया है, दो गुणा सात तीन गुणा पाँच बटे में तीन गुणा सात, ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर होगा। इसमें बच्चों आपसे ना सिर्फ तरीका पूछा गया है, हल नहीं करा है। अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न संख्या इक्यावन, अनुपात समानुपात से है ये। रमेश व दिनेश की कुल आय जो है वो अट्ठारह सौ रुपये, यानी कि दोनों की आय का जो योग है वो अट्ठारह सौ रुपये है। यदि उनकी आय का अनुपात, रमेश और दिनेश की जो आय है उसका अनुपात हमें दे रखा है चार अनुपात पाँच है, तो रमेश की आय क्या होगी हमें ये बताना है। तो उसके लिए क्या करते हैं बच्चों, हम पहले अनुपातिक योग निकाल लेते हैं। जो भी हमारा अनुपात दिया गया है चार अनुपात पाँच, इनका योग निकाल लेंगे। चार प्लस पाँच बराबर कितना हो गया हमारा नौ। किसकी आय पूछी है बच्चों, सिर्फ रमेश की आय पूछी है। तब रमेश की आय बराबर, अगर हमें रमेश की आय निकालनी है तो हमारी जो कुल आय है जो कि अट्ठारह सौ रुपये है, कुल आय को इसके अनुपातिक योग से भाग करेंगे, कुल आय भाग नौ और गुणा में अगर रमेश की आय पूछी है तो रमेश के अनुपात से गुणा करेंगे, नौ दूनी अट्ठारह कितना हो गया बच्चों दो सौ, दो सौ चौक आठ सौ, तो रमेश की आय जो है इसमें आठ सौ रुपये हो जाएगी, ऑप्शन नंबर टू। और यहीं पे अगर बच्चों आपसे दिनेश की आय पूछता तो दिनेश की आय में अनुपातिक योग निकालते, टोटल जो हमारा योगफल था, टोटल जो राशि थी उसको हम भाग करते अनुपातिक योग से, और यहाँ जो हमने गुणा रमेश से किया था उस स्थिति में अगर दिनेश की निकालनी होती तो दिनेश के अनुपात से गुणा करते। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। अगला देख लीजिए प्रश्न संख्या बावन हमारा। अगला प्रश्न है, यदि दो हज़ार की आबादी में चालीस व्यक्तियों की मृत्यु हो गई हो तो कितने प्रतिशत व्यक्ति की मृत्यु हो गई है। यानी कि हमें मृत्यु दर बतानी है कि मृत्यु कितने प्रतिशत व्यक्ति की हुई है। तो मृत्यु दर जब हम बच्चों बताते हैं तो मृत्यु दर बराबर होता है हमारा मृत्यु जितने आदमियों की हुई है और बटे में कुल आदमी, कुल जितने भी आदमी थे। तो यहाँ पर मृत्यु जो है चालीस आदमी की हुई है, किस मर, किस पर, दो हज़ार आदमी पे, तो चालीस बटे में दो हज़ार और गुणा में सौ, ठीक है। इसको हल कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो, इस जीरो से ये भी कट गई, दो दूनी चार, तो यहाँ पे बच्चों दो प्रतिशत व्यक्तियों की क्या हो गई है मृत्यु। कभी भी मृत्यु निकालनी होती है तो जितने व्यक्तियों की मृत्यु हुई बटे में कुल व्यक्ति और गुणा में सौ, तो हमारा मृत्यु प्रतिशत आ जाता है। इसी तरीके से अगर हमें जन्म दर निकालनी होती है तो कितने बच्चों का जन्म हुआ बटे में कुल कितनी आबादी थी और गुणा में सौ, तो वहाँ पे जन्म दर आ जाता है। अगला प्रश्न देख लीजिए, कार्य और समय का प्रश्न है और मैं आपको ऐसे बताऊंगा कि आप इसको चुटकियों में हल करोगे। राम किसी कार्य को दस दिन में कर लेता है, राम जो होता है किसी काम को दस दिन में करता है, और वहीं पर मोहन किसी काम को पंद्रह दिन में करता है, मोहन काम को पंद्रह दिन में करता है। तो अगर दोनों एक साथ मिलकर काम को करते हैं तो दोनों कितने दिन में कर लेंगे, आपको ये बताना है। तो बच्चों जब भी दोनों काम को मिलकर करते हैं तब आपको जो दोनों व्यक्ति हैं उनके काम का गुणनफल यानी कि दस गुणा पंद्रह और भाग करेंगे इनके काम के योगफल से, जितने दिन में करते हैं उसके योगफल से, तो दस प्लस पंद्रह, पंद्रह दशाम एक सौ पचास और भाग में दस पंद्रह दस कितना हो गया पच्चीस, पच्चीस छिक्का एक सौ पचास कितना हो गया छः दिन। तो दोनों मिलकर जो है कार्य को छः दिन में कर लेंगे। ऑप्शन नंबर आपका वन राइट आंसर हो जाएगा। एक ऑटो रिक्शा की गति नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है तो चार घंटे चालीस मिनट में उसके द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी। तो बच्चों दूरी बराबर होता है हमारा, दूरी का सूत्र होता है चाल गुणा समय, चाल गुणा समय। अब यहाँ बात करते हैं चाल की, तो चाल आपको दी गई है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और जो हमें यहाँ पे बच्चों समय दिया गया है ना, हमारा समय हमारा यहाँ पे किसमें चार घंटे और चालीस मिनट, तो समय हमारा घंटे और मिनट में दिया गया है। और अगर हम ऑप्शन देखें तो सब किलोमीटर में है। तो बच्चों जब चार किलोमीटर प्रति घंटा में है तो समय हमारा टोटल घंटे में होना चाहिए। तो इस पूरे समय को हम घंटे में बदलेंगे, कैसे बदलते हैं देख लो। चार घंटे तो पूरा पूरा समय है ही, प्लस ये जो चालीस मिनट है तो एक घंटे में हमारा कितना होता है बच्चों, साठ मिनट होता है। कितना, साठ मिनट। तो अगर मिनट को घंटे में बदलेंगे तब हमें उसको साठ से भाग करना पड़ेगा, तो चालीस बटे साठ करेंगे, जीरो से जीरो कट गया, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो कितना समय हो गया चार प्लस दो बटा तीन, और ये टोटल हमारा घंटों में बदल चुका है। अब हम इसको हल करेंगे तो चार तिया बारह, तेरह चौदह, तो चौदह बटा तीन घंटे हो जाएंगे टोटल। हमें बतानी थी कि दूरी क्या होगी, तो मैंने बताया दूरी बराबर चाल गुणा समय होगा। तो चाल हमारा कितना है बच्चों, नब्बे है, और समय हमारा जो आया घंटे में टोटल चौदह बटा तीन आया है। यहाँ से हम इसको हल कर लेंगे, तीन से नब्बे काटेंगे, तीस तिया नब्बे, तीस बार कटेगा, और तीस गुणा चौदह की, तीस और चौदह की गुणा करेंगे तो तीस और चौदह की गुणा करने पर चौदह तिया बयालीस, चार सौ बीस किलोमीटर आएगा। ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ राइट आंसर है। बस आपको ध्यान रखना जब इस तरह का सवाल आएगा दूरी किलोमीटर में है, समय घंटे और मिनट में, और चार किलोमीटर प्रति घंटा में, तो ऐसी कंडीशन में जो हमारा समय होगा उसको टोटल घंटे में बदलेंगे। तो अगर मिनट में दिया है तो मिनट को हम साठ से भाग करेंगे और वो घंटे में चेंज हो जाएगा, हल करके टोटल घंटों में निकाल देंगे। अगला प्रश्न देख लीजिए। एक व्यापारी ने पाँच सौ पचास रुपये में एक रेडियो खरीद कर उसे छः सौ पच्चीस रुपये में बेच दिया गया है, तो उसके द्वारा प्राप्त लाभ कितना हुआ। तो बच्चों उसने खरीदा है यानी कि इसका कॉस्ट प्राइस है पाँच सौ पचास रुपये, ठीक है, पाँच सौ पचास इसका कॉस्ट प्राइस है, और उसको छः सौ पच्चीस में बेच दिया, सेलिंग प्राइस है उसका छः सौ पच्चीस रुपये। अब उसके द्वारा प्राप्त लाभ राशि कितनी होगी। देखो सस्ते में खरीदी थी चीज़ को महंगे में बेची और हमसे पूछ रहा है उसका लाभ कितना होगा, मतलब प्रॉफिट कितना होगा। तो लाभ बराबर बच्चों जो हमारा विक्रय मूल्य है उसमें से क्रय मूल्य को माइनस कर देंगे, तो छः सौ पच्चीस रुपये का बेचा और पाँच सौ पचास रुपये का खरीद के लाया था, माइनस कर लेंगे पाँच में से जीरो गया पाँच और यहाँ पे बारह में से पाँच गया सात, तो यहाँ पे उसको बच्चों पिछहत्तर रुपये का लाभ हो जाएगा, शुद्ध लाभ उसका पिछहत्तर रुपये। ऑप्शन नंबर वन आपका राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और हर बार पेपर में एक प्रश्न ऐसा आता ही है। ये आपका तुलना से प्रश्न है, ठीक है। चलिए देखते हैं इस प्रश्न को कैसे करना है। देखो बच्चों, अगला प्रश्न जो है आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक परीक्षा में आकाश ने मीनू से दस अंक अधिक प्राप्त किए तथा संजय ने मीनू से पंद्रह अंक कम प्राप्त किए। इन तीनों ने कुल मिलाकर तीन सौ अंक दस अंक प्राप्त किए, तो संजय के अंक ज्ञात कीजिए। तो अब खास बात यह है कि आकाश के अंक जो है वो भी मीनू से कंपेयर है और संजय के अंक है वो भी मीनू से कंपेयर है। तो आप यहाँ पे ऐसा लिखो कि माना जो मीनू के अंक हैं, माना मीनू ने जो है वो एक्स अंक प्राप्त किए, तो मीनू ने अगर एक्स किए तो आकाश ने मीनू से दस अधिक अंक प्राप्त किए हैं, तो आकाश के अंक हो जाएंगे एक्स प्लस दस, ठीक है। और संजय ने मीनू से पंद्रह कम प्राप्त किए हैं, तब संजय, संजय के जो अंक होंगे वो मीनू से पंद्रह कम होंगे, मीनू के एक्स हैं तो एक्स माइनस पंद्रह, और इन तीनों के जो कुल अंक है वो तीन सौ दस है। मतलब अगर तीनों को मैं जोड़ दूं, मीनू के अंक को, आकाश के अंक को और संजय के अंक को, तीनों को अगर प्लस करता हूँ तो प्लस करने पर ये जो अंक है वो तीन सौ दस मिल जाते हैं। हल करेंगे, एक्स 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 कितना हो गया तीन एक्स, और पंद्रह में से दस गया माइनस का पाँच बराबर तीन सौ दस, क्योंकि माइनस की संख्या ज़्यादा है, तब तीन एक्स बराबर तीन सौ दस, और ये जो पाँच माइनस है इधर आके बच्चों प्लस का पाँच हो जाएगा। बराबर से कोई भी संख्या बदलती है तो उसका निशान बदल जाता है, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस। तो तीन एक्स बराबर तीन सौ दस और पाँच तीन सौ पंद्रह, एक्स बराबर तीन सौ पंद्रह भाग तीन, तीन से काट देंगे, तीन कम तीन, जीरो, तीन पंजे पंद्रह, तो एक्स का मान बच्चों एक सौ पाँच आ जाएगा। किसके अंक पूछ रहा था, संजय के अंक बताओ, तो संजय के अंक थे एक्स माइनस पंद्रह, तो टोटल अंक आए हैं, एक्स का मान आया है एक सौ पाँच, इसमें से पंद्रह हम माइनस कर देंगे, पाँच में से पाँच गया जीरो, दस में से एक गया नौ, तो संजय के जो अंक है वो बच्चों नब्बे है। Option number three right answer. समझ में आ गया होगा बच्चों। अगला प्रश्न देखिए, एक कलम को एक कलम को बारह रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, क्रय मूल्य बताओ क्या होगा। सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य दे रखा है इसका बारह रुपये और लाभ प्रतिशत दे रखा है बीस प्रतिशत। आपसे पूछा क्रय मूल्य क्या होगा, कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है क्या होगा। तो बच्चों क्रय मूल्य जब हम निकालते हैं तो क्रय मूल्य का सूत्र याद कर लेना, क्रय मूल्य बराबर आपका होता है सौ बटे में सौ प्लस लाभ प्रतिशत और गुणा में विक्रय मूल्य, ठीक है, सेलिंग प्राइस। तो हम यहाँ पे इसको हल करेंगे तो सौ प्लस सौ प्लस लाभ प्रतिशत यानी कि एक बीस है लाभ प्रतिशत, सौ प्लस बीस एक सौ बीस हो जाएगा और गुणा में बारह, इसको हल कर लेंगे, जीरो से जीरो गया, बारह से बारह तो कितना हो गया दस। तो बच्चों क्रय मूल्य जो पेन का होगा दस रुपये हो जाएगा। Option number second right answer. अगला प्रश्न देखिए, दस हजार की धनराशि पर अट्ठारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से एक वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर लगाई जाती है, उसे प्राप्त मासिक ब्याज कितना होगा। तो बच्चों ये हमारा मूलधन दे रखा है हमें दस हज़ार रुपये, मूलधन हमारा दस हज़ार रुपये है और दर हमें दे रखी है वार्षिक अट्ठारह प्रतिशत और समय हमारा है यहाँ पे बच्चों एक वर्ष। तो पहले हम ब्याज निकाल लेते हैं। ये ब्याज हमारा वार्षिक यानी कि एक साल का है, जो कि होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय और बटे में सौ। मूलधन हमारा है दस हज़ार समय एक वर्ष और दर हमारी अट्ठारह प्रतिशत और भाग कर देंगे सौ से, इसको हल करेंगे जीरो से जीरो कटेगा, अट्ठारह की सौ से गुना करेंगे तो अट्ठारह सौ रुपये हमारा ब्याज आ गया। और ये बच्चों एक वर्ष का है, ये ब्याज हमारा एक वर्ष का है, लेकिन पेपर में पूछा है कि प्राप्त मासिक ब्याज कितना होगा, मतलब एक महीने का ब्याज हमसे पूछ रहा है कि एक महीने का ब्याज कितना होगा। तो बच्चों टोटल एक वर्ष का ब्याज है अट्ठारह सौ रुपये, इस अट्ठारह सौ को ये एक वर्ष में होते हैं बारह महीने, तो हम बारह से इसको क्या करेंगे, भाग कर देंगे, बारह एकम बारह बचे कितने, छः, बारह पंजे साठ और जीरो, तो कितना हो गया एक महीने के ब्याज एक सौ पचास रुपये। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए आपका आलेख से है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार पेपर में पूछे जाते हैं। कह रहा है कि किसी निम्नलिखित आलेख में किस देश की प्रति व्यक्ति औसत मासिक आय जो है दस एक हज़ार रुपये है। तो ये हमारा एक्सिस है, ये एक्स है, ये वाई, और इस पर औसत प्रति व्यक्ति औसत मासिक आय दे रखी है और ये हमारा हज़ार है, ठीक है। तो हज़ार को हम मैच करेंगे ऐसे, तो ये देखो कहाँ पे जाके रुका, अमेरिका पे। तो इसका सही ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, अमेरिका। कि इस आलेख के अनुसार अगर हम देखते हैं तो हमारे औसत की जो अमेरिका की औसत आय है प्रति व्यक्ति वो कितनी है बच्चों, एक हज़ार रुपये है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें हमें एक पैटर्न दिया गया है, इस पैटर्न के अनुसार हमें बतानी है कि हमारी अगली संख्या क्या होगी। तो ध्यान से देखिए प्रश्न चौदह पंद्रह सोलह, तो चौदह पंद्रह सोलह है तो अगली संख्या हमारी पैटर्न के अनुसार सत्रह होनी चाहिए। और इसमें हमारा देखो उनतीस, फिर यहाँ पे तीस छोड़ दिया, इकतीस बत्तीस छोड़ दिया, तैंतीस, तो चौंतीस छोड़कर पैंतीस आएगा। फिर तैंतीस दो जोड़े पैंतीस आ गया, पैंतीस में दो जोड़े सैंतीस, सैंतीस में हम दो प्लस करेंगे तो अड़तीस उनतालीस, तो ऑप्शन नंबर आपका टू आ जाएगा राइट आंसर। ठीक है बच्चों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। मैथ का जो हमारा पूरा प्रैक्टिस सेट था ये कंप्लीट हो चुका है और पेपर में ये बार बार पूछा जाता है और जो बच्चा मैथ को करता है अच्छे से वही हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन ले।